तो एक बार फिर से लेके आ गए हैं यूटीएल वर्सेस लुमिनस के इन्वर्टर की सीरीज को, और ये इस सीरीज का छठा वीडियो है। इससे पहले पांच वीडियो हम बना चुके हैं, वो आप देख सकते हैं। उसके अंदर बहुत ही अच्छे तरीके से आपको बताया गया है कि कौन सा इन्वर्टर आप ले सकते हैं और वहां पर कौन सा इन्वर्टर कितने किलोवाट के लिए बिल्कुल परफेक्ट रहता है। तो वो वीडियो जरूर देखें ताकि आपको एक सही सोलर सिस्टम का चुनाव करने में आसानी रहे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UTL Heliac 3000 versus Luminous Solarverter 2 KVA के इन्वर्टर के बारे में। दोनों ही इन्वर्टर पीडब्ल्यूएम टेक्नोलॉजी के हैं, दोनों में काफी सिमिलरिटी है, लेकिन वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें तभी आपको पता चलेगा कि कौन सा इन्वर्टर वैल्यू फॉर मनी है। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं दोनों इन्वर्टर के बारे में वन बाय वन, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि UTL Heliac जो इन्वर्टर है इसकी अनबॉक्सिंग की, रिव्यू की और लोड टेस्टिंग की वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिल जाएगी, वो जरूर देखिए ताकि आप इस इन्वर्टर के बारे में ज्यादा डिटेल में जान पाएं और एक प्रैक्टिकल वीडियो देख पाएं। और यहाँ पर इससे पहले हमने solar inverter pro पीसीओ की भी अनबॉक्सिंग की, लोड टेस्टिंग की वीडियो बना रखी है, वो देखना चाहते हैं तो वो देख सकते हैं। लेकिन ये उसका छोटा वेरिएंट है solar inverter 2 KVA का और ये पीडब्ल्यूएम टेक्नोलॉजी का है, तो इसी को हम कंपेयर करने वाले हैं यूटीएल के साथ में। तो सबसे पहले बात करते हैं UTL Heliac 3000 की। तो इसका मॉडल नंबर तो 3000 है, लेकिन ये 2200 वीए लोड कैपेसिटी के साथ में आता है। यह लगभग डेढ़ किलो वोल्ट तक के लोड के लिए बिल्कुल परफेक्ट इन्वर्टर है। और पैनल कैपेसिटी की बात करें तो 2 किलो वोल्ट तक के पैनल लगा सकते हैं। तो इसकी मदद से आप एक कंप्लीट 2 किलो वोल्ट का सोलर सिस्टम तैयार कर सकते हैं। हालांकि जो लोड कैपेसिटी है वो तो थोड़ी सी कम है, लेकिन पैनल कैपेसिटी 2 किलो वोल्ट है, तो 2 किलो वोल्ट के पैनल लगाकर एक सोलर सिस्टम तैयार हो जाएगा। डबल बैटरी का इन्वर्टर है तो दो बैटरियां लगानी पड़ती है। और वीओसी रेंज की बात करें तो 50 वोल्ट के करीब आपको वीओसी मिलती है, जिसका मतलब यह है कि आप कोई भी पैनल बड़े ही आराम से इसके ऊपर लगा सकते हैं और जितने भी पैनल आप लगाते हैं वो सभी इसके ऊपर पैरेलली कनेक्ट करेंगे, तभी आपको ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। इसके अलावा इसके ऊपर आपको 2 साल की वारंटी मिलती है। प्योर साइन वेव आउटपुट वाला इन्वर्टर है और प्राइस की बात करें तो लगभग चौदह हजार रुपए में यह बड़े ही आराम से आपको मिल जाता है। इसके अलावा भी इसके अंदर काफी फीचर दिए गए हैं जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे, लेकिन एक अहम फीचर है जो कि इसे एक यूनिक solar inverter बनाता है, वो है इसके अंदर दिए गए 3 mode, hybrid PCU, smart mode. इन तीनों ही मोड की मदद से आप बिजली के बिल को कम कर सकते हैं या बैटरी बैकअप बढ़ा सकते हैं। अलग अलग एरिया के अंदर अलग अलग मोड दिए गए हैं। कहीं पर अधिक पावर कट रहते हैं तो वहां पे अलग मोड यूज होगा, कहीं पर सारा दिन बिजली रहती है तो वहां पर बिजली के बिल को कम करने के लिए अलग मोड यूज होगा, जिसके बारे में हमने एक डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, वो आप देख सकते हैं। इन मोड के बारे में ज्यादा डिटेल में जानने के लिए आप UTL Heliac 3000 मॉडल का जो वीडियो है वो देखिए, उसमें हमने अच्छे से समझाया है। तो अब बात करते हैं लुमिनस के solar inverter 2 KVA के मॉडल के बारे में। ये भी पीडब्ल्यूएम टेक्नोलॉजी का इन्वर्टर है और 2 KVA लोड कैपेसिटी के साथ में आता है और 2 किलोवाट के पैनल भी लगा सकते हैं। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसकी जो वीओसी है वो 60 वोल्ट दी गई है। तो यहाँ पर इसके अंदर अधिक वीओसी दी गई है। इसका मतलब यह है कि अभी तो 50 वोल्ट की वीओसी रेंज के अंदर ही हमें solar panel मिल रहे हैं और इन फ्यूचर अगर कोई ज्यादा हाई वीओसी रेंज का भी पैनल आता है तो वो पैनल भी ये इन्वर्टर बड़े ही आसानी से सपोर्ट कर लेगा। और ये भी प्योर साइन वेव आउटपुट वाला इन्वर्टर है, 2 साल की वारंटी मिलती है और प्राइस की बात करें तो लगभग पंद्रह हजार रुपए में ये मिल जाता है। ऑनलाइन ये थोड़ा सा कॉस्टली मिल सकता है, ऑफलाइन लगभग पंद्रह हजार रुपए में मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो इसकी लोड कैपेसिटी है वो थोड़ी सी ही कम है और बाकी जो सभी चीज़ें हैं वो ऑलमोस्ट UTL Heliac वाले ही हैं। और इसके अंदर भी आपको ऐसा ही मोड मिलता है जिससे कि आप बिजली के बिल को कम कर सकते हैं या बैटरी बैकअप बढ़ा सकते हैं। इसके अंदर आपको solar, solar plus grid, grid plus solar, ये तीन मोड दिए गए हैं जिनको आपको अलग अलग सिचुएशन के अंदर यूज करने होते हैं। इसके अलावा दोनों ही इन्वर्टर के अंदर आपको डिस्प्ले देखने को मिलती है और दोनों ही इन्वर्टर के अंदर आपको कस्टमाइजेशन करने के लिए बटन दिए गए हैं। लेकिन यहाँ पर पर्सनली मैंने दोनों को यूज करके देखा है तो जो UTL Heliac का जो इंटरफेस है वो काफी आसानी से ही काफी चीजों को आप चेंज कर सकते हैं और कुछ बटन दिए गए हैं जैसे IT mode को सेलेक्ट करने का, ग्रिड चार्जिंग को डिसेबल इनेबल करने का, बूस्ट चार्जिंग को इनेबल या डिसेबल करने का। ऐसे बटन को आप एक बार प्रेस करने से ही इन सभी मोड को चेंज कर सकते हैं। वहीं पर दूसरी तरफ जो luminous solar inverter 2 KVA का मॉडल है इसके अंदर हालांकि सेटिंग को चेंज कर सकते हैं लेकिन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, आपको समझने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। अदरवाइज इसके अंदर भी आपको कंप्लीट वही सेटिंग देखने को मिलती है जो आपको UTL Heliac के अंदर मिलती है। लेकिन यहाँ पर एक और चीज आती है कि जो UTL Heliac मॉडल है उसके ऊपर आप जनरेटर को भी कनेक्ट कर सकते हैं as a input grid supply के। और यहाँ पर जो luminous solar inverter inverter दिया गया है इसके ऊपर आप जनरेटर लगा सकते हैं या नहीं, इसकी कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है। तो दोनों ही इन्वर्टर बिल्कुल परफेक्ट हैं दो किलोवाट के सोलर सिस्टम के लिए। तो अब आपको ये देखना कि आपके एरिया के अंदर कौन सी कंपनी का इन्वर्टर आपको सही कीमत पे मिल रहा है, कौन सी कंपनी आपके एरिया के अंदर काफी अच्छी सर्विस दे रही है। ये पता करने का बहुत ही आसान तरीका है, या तो जिसके घर में पहले इन्वर्टर लगा हुआ है उनसे आप पूछ सकते हैं, और या आप जो आपके नजदीकी दुकानदार है वहां से भी पता कर सकते हैं। और अब इन दोनों इन्वर्टर के फीचर्स की बात करते हैं डिटेल में। तो सबसे पहले बात करते हैं UTL Heliac के फीचर के बारे में। तो Heliac inverter के फीचर की बात करें तो इसके अंदर काफी ज्यादा फीचर मिलते हैं जिसकी लिस्ट यहाँ पर आपको दी गई है। सबसे पहले बता दें कि इसके अंदर आपको इनबिल्ट PWM टेक्नोलॉजी का सोलर चार्ज कंट्रोलर मिलता है जिसकी मदद से सीधे इन्वर्टर पर ही solar panel लगा सकते हैं। मल्टी कलर की LCD display दी गई है, इसके अंदर कई अलग अलग कलर आते हैं जिससे आपको पता चल जाता है कि अभी इन्वर्टर के अंदर क्या फंक्शन चल रहा है। और ये इन्वर्टर 50 और 60 हर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी के साथ में आता है और इसके अंदर आपको मल्टी स्टेज चार्जिंग भी मिलती है। और ये इन्वर्टर हमेशा सोलर को प्रायोरिटी देता है, चाहे लोड चल रहा हो या बैटरी चार्जिंग हो रही हो। मैक्सिमम जो यूटिलाइजेशन है वो सोलर का पहले होता है। और प्योर साइन वेव आउटपुट वाला इन्वर्टर है। प्रोटेक्शन भी इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा दी गई है जो यहाँ पर आप देख सकते हैं, शॉर्ट फॉर्म इनकी लिखी हुई है। और साथ में मैं यहाँ पर आपको इनकी कंप्लीट फॉर्म भी दिखा देता हूँ जिससे आपको पता चल जाएगा कि कितनी ज़्यादा प्रोटेक्शन इसके अंदर मिलती है। ये इन्वर्टर जनरेटर के साथ में कंपेटेबल है, तो इसके ऊपर आप इनपुट सोर्स के जैसे जनरेटर को भी लगा सकते हैं। ये इन्वर्टर IT लोड को भी सपोर्ट करता है, तो कंप्यूटर जैसे प्रिंटर जैसे अप्लायंस भी आप इसके ऊपर कनेक्ट करके अपना काम चला सकते हैं। और ये SMF जेल ट्यूबलर जैसी बैटरियों को भी सपोर्ट कर लेता है। तो ये कुछ फीचर है जो कि इसके अंदर आपको मिलते हैं। और जो सबसे बढ़िया फीचर है जो मैंने बताया है, जो तीन मोड दिए गए हैं वो है जिसकी मदद से बिजली के बिल को कम कर सकते हैं, बैटरी बैकअप को बढ़ा सकते हैं। तो वैसे तो लुमिनस कंपनी के solar inverter सीरीज के सभी इन्वर्टर के अंदर काफ़ी फीचर दिए गए हैं और यहाँ पर इनके कुछ हाईलाइट फीचर भी दिए गए हैं जो कि इन इन्वर्टर को खास इन्वर्टर बनाते हैं, जैसे कि स्मार्ट सोलर ऑप्टिमाइजेशन। इस फीचर के अंदर जो प्रायोरिटी है वो सोलर के ऊपर रहती है, चाहे लोड चलाना हो या बैटरी चार्जिंग करना हो, जिससे कि मैक्सिमम आपके सोलर की पावर यूज होगी और आपका बिजली का बिल भी कम होगा और आपको बैटरी बैकअप भी अच्छा मिलेगा। इसके अलावा इसके अंदर सोलर से रिलेटेड तीन मोड दिए गए हैं, जिसके बारे में पहले हमने बताया है, जो कि solar mode, solar plus grid mode, grid plus solar mode दिया गया है, जिसका उपयोग आप अलग-अलग जगह के लिए कर सकते हैं। कहीं पर बैटरी बैकअप की अधिक आवश्यकता होती है, कहीं पर बिजली का बिल कम करना होता है, तो अपनी ज़रूरत के अनुसार इनका उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा भी दो मोड इन्वर्टर से रिलेटेड दिए गए हैं, यूपीएस मोड और नॉर्मल मोड। जैसे कि हमें पता है, अगर आपको कंप्यूटर जैसे अप्लायंस को चलाना है तो यूपीएस मोड को ऑन करना होता है, और अगर आप घर के अन्य अप्लायंस चलाना चाहते हैं तो नॉर्मल मोड का उपयोग कर सकते हैं, जिसमें आपका जो इन्वर्टर है वो वाइड रेंज के अंदर काम करता है। और इससे अगला फीचर इसके अंदर मिलता है मैक्सिमम कैपेसिटी यूटिलाइजेशन का। इसका मतलब है कि जितने वीए का इन्वर्टर है उतने ही वोट के solar panel आप लगा सकते हैं। आपने जनरली देखा होगा कि कई solar inverter ऐसे आते हैं, उनकी जो लोड कैपेसिटी है वो तो काफ़ी ज़्यादा होती है, लेकिन पैनल कैपेसिटी काफ़ी कम होती है। लेकिन लुमिनस की इस सीरीज़ के अंदर ऐसा नहीं है, आपको यहाँ पर जितनी वीए कैपेसिटी मिलेगी उतनी ही पैनल कैपेसिटी मिलेगी। और इनकी जो एमपीपीटी सीरीज़ है उसके अंदर तो आप लोड से ज़्यादा ही पैनल लगा सकते हैं, जिसके बारे में आगे आने वाली वीडियोज़ में हम बात करेंगे। इससे अगला फीचर है कि इसके अंदर आपको User friendly LCD Display दी गई है। इससे पहले आपको यूटीएल कंपनी के अंदर भी मल्टी कलर की LCD Display वाले solar inverter मिलते हैं। इन डिस्प्ले का खास फायदा ये होता है कि जब ये अलग-अलग कलर की ग्लो करती है तो आपको पता चल जाता है कि इन्वर्टर के अंदर क्या फंक्शन चल रहा है। तो ये कुछ खास फीचर हैं जो कि इन इन्वर्टर को खास बनाते हैं। तो ये फीचर थे luminous solar inverter के, और देख सकते हैं कि दोनों के अंदर काफ़ी यूनिक फीचर दिए गए हैं जो कि इन्हें एक परफेक्ट solar inverter बनाते हैं। तो इन दोनों में से जो भी आपको पसंद आता है वो आप खरीद सकते हैं। और अगर इनके बारे में अभी भी आपका कोई सवाल या सुझाव रह जाता है तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।